हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं the high priestess and deliverance. और देखिए डिलीवरेंस का कार्ड जैसे कि नाम कहता है, किसी चीज़ के मिलने की बात करता है और इसी मिलने से रिलेटेड एक हैप्पीनेस, एक जॉय की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और इस कार्ड में आप देख पा रहे होंगे कि एक बंजर भूमि में बारिश हो रही है और थोड़ा सा अगर आप इस चीज़ का एहसास करें कि कैसे उस ज़मीन को लगता होगा जब you know वो बंजर है और उसमें पानी गिरता है, कितना अगेन सुकून, कितना एक अच्छी फीलिंग होती होगी। देखिए ऐसे ही जैसे जब हमें प्यास लगी है और हम पानी पीना चाहते हैं, हमें पानी नहीं मिल रहा है और जब हमें पानी मिल जाता है और एक घूंट पानी का जब हम पीते हैं तो इतनी अच्छी सी फीलिंग होती है। किसी लेवल पे किसी तरीके से ऐसी ही फीलिंग इस वीक आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही है। और शायद इसीलिए या अदरवाइज़ भी the high priestess का कार्ड कहता है कि एक सुकून, एक सेटिस्फेक्शन आप महसूस कर रहे हैं और शायद इसीलिए या अदरवाइज़ भी बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, कहीं आप चीज़ों से विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, कहीं आप चीज़ों को और समझना चाहते हैं। जैसे होता है ना कि किसी चीज़ को पाने के लिए हम बहुत एफर्ट करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं और जब फाइनली हमें मिल जाती है तो हमें एक ठंड सी पड़ जाती है, एक सुकून सा आ जाता है और हम फिर रिलैक्स करना चाहते हैं। तो देखिए ओवरऑल कार्ड्स की तरफ से मुझे ऐसी ही एनर्जीज दिख रही हैं। नीचे कमेंट सेक्शन पे आप मुझे ज़रूर बताएं कि you know आपके लिए कैसा रहा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए knight of pentacles and the cauldron के कार्ड्स हैं और नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी कहीं पॉज लेने की बात करता है।
कहीं रुकने की बात करता है, आगे बढ़ने से पहले चीज़ों को लेकर और श्योर होने की और कॉन्फिडेंट होने की बात करता है। और देखिए नीचे कॉल्ड्रन का कार्ड कहता है कि जो भी आप पाना चाहते हैं, जो भी आपकी डिज़ायर है, उसी से ही रिलेटेड यही सही टाइम है आगे बढ़ने के लिए। आप वाइजली you know चीज़ों को डील करें और फिर से मैं कहूँगी आगे बढ़ें। तो देखिए दोनों ही कार्ड्स एक तरीके से एक ही बात कर रहे हैं, लेकिन कहीं नाइट ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड में हमने देखा कि आप थोड़ा सा रुक रहे हैं और कहीं कॉल्ड्रन का कार्ड फिर से मैं कहूँगी कहता है कि आप आगे बढ़ें क्योंकि यही सही समय है अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए। तो देखिए नटशल में मैं आपको यही कहूँगी कि आप you know सोचें, सोचना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इतना ज़्यादा ना सोचें कि आप अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ या फिर कोई अच्छी चीज़ आपकी लाइफ में आ रही है आप उसको मिस करें। जो आप चाहते हैं आप उसी से ही रिलेटेड विजडम से काम लें, लेकिन आगे ज़रूर बढ़ें, एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए प्रिंसेस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you can be your own knight. तो देखिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर छोटा-मोटा इशू या फिर छोटा-मोटा मसला आप फेस कर रहे हैं और यहाँ पे देखिए ये कार्ड कहता है कि आप किसी के आने का इंतज़ार ना करें कि वो इंसान आएगा और आपको थोड़ा सा you know guide करेगा या फिर आपको इस चीज़ में से, इस सिचुएशन में से बाहर निकालेगा। आप खुद ही अपने नाइट बने और खुद ही आप जो कर सकते हैं वो करें और अपने आप को उस सिचुएशन से, उस you know energy से बाहर निकालें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।